नमस्कार दोस्तों, मैं Vipin Chauhan yourdoorstep dot co Indian largest document and home care company से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ। आप लोगों की तरफ से रिक्वेस्ट आया था कि मैं Name Change प्रोसीजर इंडिया, नाम कैसे बदला जाता है इंडिया के अंदर, उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊं, तो मैं अपना आज का टॉपिक उसी के ऊपर लेके आया हूं। तो फ्रेंड्स, बिना देरी करे इसे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज का टॉपिक क्या-क्या इंक्लूड करेगा। तो फ्रेंड्स, इसके पांच पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है why do we why do we do name change, हम अपना नाम क्यों बदलते हैं। What is the correct procedure to apply, correct procedure क्या है Name Change को अप्लाई करने का, डॉक्यूमेंट क्या चाहिए होते हैं Name Change करने के लिए, और how to prepare file, name change की फाइल कैसे बनाई जाती है, और how much time it will take, और Name Change की फाइल मतलब बना के गजट ऑफिस में लगाने के बाद आपका कितने समय के अंदर आपका जो नेम है वो चेंज हो जाता है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी करे आगे बढ़ते हैं इसमें। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि Name Change के प्रोसेस को गजट नोटिफिकेशन कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और कौन-कौन व्यक्ति इंडिया के अंदर अपना Name Change करता है, पहले मैं बता देता हूं कौन-कौन कर सकता है। किसी के स्कूल के डॉक्यूमेंट्स में गलती हो जाती है, कोई अपना धर्म परिवर्तन कर लेता है, किसी व्यक्ति को अपना नाम पसंद नहीं है, किसी को पंडित जी ने बताया है कि भैया आप अपना नाम चेंज कर लो, आपके ग्रह बदल जाएंगे, किसी व्यक्ति की शादी हुई है, अब वो अपने हस्बैंड का सरनेम लगाना चाहता है, या फिर किसी व्यक्ति को अपना नाम चेंज नहीं है। इन कारणों के वश कोई भी व्यक्ति अपना Name Change कर सकता है, ठीक है। तो करेक्ट प्रोसीजर क्या है Name Change को करने का, ठीक है। सबसे पहले हमें एक नेम चूज करना होता है जो नया नेम होता है कि हमें जो चाहिए होता है, या फिर जो करेक्ट नेम है जिसमें कोई जो आपके पहले नेम में एरर था और जो अब आप नाम चाहते हैं वो आपको चूज करना होता है, पहली चीज। दूसरा, हमें एफिडेविट बनाने होते हैं Name Change के, जिसमें हमारा पहला नाम होता है, पिता का नाम होता है, हस्बैंड का नाम होता है और नया नाम होता है। एफिडेविट का फॉर्मेट हर व्यक्ति का अलग अलग होता है, अलग अलग होता है, रिलीजन चेंज का अलग होता है, बच्चों का अलग होता है, वो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तीसरा पॉइंट है, हमें न्यूज़पेपर में ऐड देना होता है कि हमारा पहले नेम ये था, हमारे पिताजी का नाम ये और हमारा नया नाम ये है और हमें इस नए नाम से जाना जाए, ठीक है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये चीज़ें हमें करनी होती है। और बाकी गजट के कुछ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट होते हैं, फॉर्मेट होते हैं, वो बनाने होते हैं। और भारत कोष पे जाके गजट नोटिफिकेशन की फीस भरनी होती है। गवर्नमेंट फीस जो है वो ग्यारह सौ रुपये से स्टार्ट होती है और साढ़े सत्रह सौ रुपये तक चलती है। या फिर आपके नाम में जितने करेक्शन हैं, मतलब सपोज किसी का एक नाम, दो नाम, तीन नाम है, जितने ही नाम हैं उसके लिए अलग अलग फीस लगती है, ठीक है। स्टैंडर्ड फीस जो है वो ग्यारह सौ रुपये है, बच्चों के लिए सत्रह सौ पचास रुपये। चलिए फ्रेंड्स, आगे चलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर और क्या-क्या है। तो ये पांच पॉइंट्स मैं आपको मैंने बता दिए।
तो फ्रेंड्स, इसके अलावा फाइल कैसे बनानी है आपको, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप चाहे तो किसी लीगल कंसल्टेंट या किसी एडवोकेट को हायर कर सकते हैं, या फिर आप इसे खुद भी कर सकते हैं। अगर आप इसे खुद करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको एफिडेविट बनाने होंगे। तो आप किसी भी अपने लोकल नोटरी की शॉप के शॉप पे जाइए, ठीक है, वहां से आप एफिडेविट का फॉर्मेट बनवा लीजिए। मैं ये जो एफिडेविट का फॉर्मेट है वो हमारे द्वारा आप हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं या हमें मेल कर सकते हैं, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। फिर तीसरा, न्यूज़पेपर में आपको ऐड देना होगा, ये भी आप खुद कर सकते हैं, और जो न्यूज़पेपर का फॉर्मेट होता है वो भी हम लोग आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। चौथा पॉइंट होता है सीडी बनाना, इसमें एक सीडी भी बनाई जाती है, उसका फॉर्मेट भी हम लोग को आपको प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो ये सब आप कुछ खुद, सब कुछ खुद भी कर सकते हैं या फिर किसी कंसल्टेंट को हायर कर सकते हैं, और जो डाटा होता है वो सारा हम दोनों के, हमारे द्वारा आप सबको प्रोवाइड कर दिया जाता है। और गजट, गजट की वेबसाइट पे जाके वहाँ पे भारत कोष से पे जाके और गवर्नमेंट की फीस आप वहाँ से पे कर देते हैं। जब आप ये सब कुछ कर लेते हैं तो उसकी आपको एक फाइल बना लेनी चाहिए, उसे फोल्डर में लगा लेना चाहिए। अगर मैं इसको ब्रीफ करूं तो कैसे मैं इसे ब्रीफ करूंगा कि हमने क्या-क्या करा Name Change करने के लिए। तो सबसे पहले हमने क्या करा, हमने एफिडेविट बनाए, हमने न्यूज़पेपर में एड पब्लिश करा और उसके बाद हमने उसे गजट ऑफिस में सबमिट करना होता है। तो मैनुअली हम जा गजट ऑफिस जाते हैं और उसे सबमिट कर देते हैं, या फिर हम उसके कोरियर एड्रेस पे एड्रेस भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप बिल्कुल ध्यान से इसको डाटा को बनाइएगा। अगर आपने छोटा सा एरर भी किया तो आपका जो फाइल है वो रिजेक्ट हो जाएगा और आपका पैसा फंस जाएगा। तो आप हमसे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सजेशन ले सकते हैं, हम आपकी इसमें हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जब हम एफिडेविट बना लेते हैं, न्यूज़ पब्लिश कर देते हैं और गजट ऑफिस में सबमिट कर देते हैं, तो फ्रेंड्स मैं आपको एक फॉर्मेट मैंने आपको दिया है कि न्यूज़ जो फॉर्मेट कैसा होता है एफिडेविट का, ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। उसी तरह आप अपना फॉर्मेट बना सकते हैं जिसमें आपका पहला नेम और पिता का नाम और आपका एड्रेस और आपका नया नाम क्या होगा, इस तरह का एफिडेविट का फॉर्मेट होता है, वो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है, आप उसे कॉपी कर सकते हैं और उसके द्वारा आप अपना एफिडेविट फॉर्मेट बना सकते हैं फ्रेंड्स। इसके अलावा अब न्यूज़पेपर में ऐड कैसे देना होगा फ्रेंड्स, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं और उसका फॉर्मेट आपके साथ शेयर करने वाला हूं। फ्रेंड्स, अभी आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है कि न्यूज़पेपर में ऐड कैसे दिया जाता है, आप उसे देख सकते हैं और सिमिलर सेम पैटर्न में आप अपना ऐड बना सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, शादी के बाद Name Change ऐड करने का फॉर्मेट अलग होता है, बच्चों का Name Change ऐड फॉर्मेट अलग होता है और अलग-अलग व्यक्तियों का Name Change ऐड फॉर्मेट अलग होता है। इसी तरह से आपको ये बनाना होता है फ्रेंड्स, ठीक है। आगे चलते हैं, ये आपने देख लिया Name Change ऐड फॉर्मेट, ठीक है। गजट नोटिफिकेशन की फीस क्या है? जो गजट नोटिफिकेशन की फीस होती है फ्रेंड्स वो डिफरेंट होती है डिपेंड करती है कि आपने सेंट्रल गजट से अप्लाई किया है या आपने स्टेट गजट से अप्लाई किया है, अब बच्चों का Name Change आप कर रहे हैं या फिर शादी के बाद Name Change कर रहे हैं, ये टोटली डिपेंड करता है कि टोटली आपका केस क्या है, केस टू केस ये डिपेंड करता है कि आपकी फीस कितनी जाएगी। तो फ्रेंड्स वो आप हमें कॉल करके मेल डाल के पता कर सकते हैं कि जो गजट नोटिफिकेशन की फीस क्या होगी। तो फ्रेंड्स लास्ट में मैं आप सब लोगों को ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको हेल्प चाहिए, हम भी इसमें हेल्प करते हैं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें मेल डाल सकते हैं और हमारे थ्रू अपनी फाइल बनवा सकते हैं। हम आपको प्रॉपर एक फाइल बना के देते हैं, उसके थ्रू आपका जो नेम है वो चेंज हो जाता है। आप उसे सीधा खुद जाके गजट ऑफिस में सबमिट कर सकते हैं या फिर आप उसे गजट ऑफिस में कोरियर कर सकते हैं। Thank you friends, have a nice day. कोई भी क्वेश्चन है तो आप इस वीडियो के नीचे अपना कमेंट डाल के पूछ सकते हैं, हम आपकी बिल्कुल सहायता करेंगे। Take care.